इन्होंने कुछ CSR का पैसा एरेंज किया है NHPC से और हिमकट करके कोई कंपनी है हिमाचल से इन्होंने कोई 60 बच्चों में सिविंग मेशीन और सलाई कडाई का सामान बाटा है और जैसे मुझे बताया गया कि इन बच्चों को तीन मेहने से नहीं ट्रेंणिंग भी दी है और मेरी बात भी इनसे यह काफी एकसाइटिड हैं इन्होंने सिलाई करना सिखी है कडाई करना सिखी है और जो डिसेबल हैं ये लोग हैं इनको इनको कॉंफिनेस बिल्ट करने के लिए और अपना रोजगार ही इनिशेट करें उसके लिए एक चोटा सा इनिशेटिव जो इनकी तरफ से है एक बड़ा एक सारहनिया है और इसको काफी एप्रिशेट कर रहे हैं जिन लोगों को हमने दिये वो भी काफी एकसाइटिड है और हमें भी बहुत अच्छा लगा देखिए मैं अल्डी वर्मा हिमकॉन शिंबला से हूं हिमकॉन एक हिमाचाप्रदेश स्टेट गवर्मेंट का और ओगनाईजेशन है जो कि हम इस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम स्पेशल कैठीकरी के लोगों को पैन इंडिया वेसी पे हमारी तरह के कारेकम चले हुए ह एक्चुली यह ट्रेनिंग से फाइनेंशली अठारा उनीस में हुई थी में इस प्रोग्राम इस स्पॉंसर्ड बाइ नेशनल हैंडिकेप्ट फाइनांस एंडिवाट्मेंट कोर्परेशन गोर्मेंट ऑफ इंडिया अंडर दा सी एसर इनिशेटिव ऑफ नेशनल हाइड् तोल के दिस्विशन में काफी डिले हुआ एक्टिस में शुरू में था भी नहीं तो फिर हमारा डिपार्टमेंट के साथ लाइजिंग चला था और डिपार्टमेंट ने लोगों की जैसे लोगों ने सीखा हुआ है उसको दिहान में रखते हुए कि जैसे इसका मेन पिसी के सी एसर के अंतरगत ही आठीजेस के मादम के सभी के बैंक खातों में जमा हो चुका है और थर्ड परटी असेस्मेंट हुए है इसमें अफ्टर ट्रेनिंग थरड पार्टी असेस्मेंट इसके बाद बच्चों को स्र्टिवेट ही हमने दिये हुए है जैसे एक करके हमारे यहां पर सुजीत कुमार जो अडिशनल एस्पी रियासी है वो हमारे गैस्ते आज और इस प्रोग्राम में हम लोगों ने जो डिसेबल्ड केंड़ेट हैं उन केंड़ेट्स को हम लोगों ने कुछ टूल किट्स दी हैं इसमें हमारे पास दो बैश थे 30 बच्चे जो थे वो सिलाई के थे और जो थर्टी थे वो इंब्राइडरी के थे कड़ाई के तो इन सभी बच्चों को साथ के साथ बच्चों को हम लोगों ने टूल किट दी है जो सिलाई के बच्चे थे उनको हमने एक मिशीन दी है और जो इंब्राइडरी के थे उनको इंब्राइ यानि हमारे इंच्छूड में और यह हमारा प्रोजक्ट जो था यह 2020 में स्टार्ट होगा था और फिर क्रोना की बाइस से बीच में रुग गया था लेकिन अब इसको जो फाइनल स्टेज जो है इसकी अभी जो तूल किस देके की गई है